आप देख रहे हैं यूथ निशन कोड़ आज हम लोग बात करने वाले हैं अपने इंफिटी को डिटा इस्ट्रक्चर्चर्स में और भी बचे हुए जो हमरे 10 mc की उसे उनके बारे में तो सबसे पहले question पर हम लोग आते हैं मुझसे क्या कह रहा है कि following values जो है हमारी यह सारी इसको हमें store करना है एक hash table में और यह इसी order में हमें मिलेंगी hash function हम लोग यहाँ पे kmod5 यूज कर रहे हैं कह रहा है अगर मानलों कि हमें इन सारी hash values को sendi order में store करना है तो यह बताओ collision होगा की नहीं होगा तो simply आप क्या करोगे सबसे पहले इन values को ऐसे लिख लो अपनी copy में 81 हो गया 20 हो गया 34 हो गया 42 हो गया 21 हो गया 45 हो गया अब आप यहाँ पर hash function क्या उसकर रहा हो mod5 जब भी आप mod5 वाला यूज करते हो तो इसका मतला क् आप साधे के सारे numbers को 5 से इनका modulus निकाल दो 5 से divide रो देट चक्र remainder क्या रहे है इसमें remainder आए गा 1 इसमें आएगा 0 इसमें आएगा 4 इसमें आएगा 2 इसमें आएगा 1 इसमें आएगा 0 अब यह बताओ कहां-कहां पर repetition हो रहा है तो मैंने कहा भई कि देखो वन और 1 से में आ तो 1 और 0 के case में collision हो रहा है कि हम बोलेंगे 1 चाहिए तो बोल देगा 81 ले लो और 21 ले लो हम confused हो गए ना तो हमें हर एक value के लिए एक hash value चाहिए ठीक है तो यहां पर 1 और 0 पर collision आ रहा है क्योंकि इनकी value repeat हो रही है तो यह हमारा answer हो गया तो collision will occur at position 0 and 1 तो यह ही हमारा answer होना चाहिए तो यह है ठीक है अगले question पर आता है कह रहा है कि हमारे पास एक Q है एक function में हम लोग एक Q pass कर रहे है अब Q है कैसी कहर रहा है पास ही capacity है value पढ़ी है बारा दस पंदरा एक 20 तो बारा दस पंदरा एक 20 पहले जल्दी से बना लेता है बारा दस बारा दस पंदरा एक बीस यह हमारी क्या है Q है जो हम लोग यहांप पर input q भेज रहे हैं तो फिर मुझसे क्या कह रहा है कि इसको फंक्शन को हम भेज रहे हैं हो कह रहा है Q1 और Q2 का status बताओ अगर यह function चलेगा तो ठीक है चला देते हैं इसमें कौन से बढ़ी बात है कह रहा है Q1 नाम की एक हमारे पस Q बनी इस वाली लाइन पर आप देख पा रहे होगे Q1 नाम की Q बनी और Q2 नाम की Q बनी तो हम सिंपल यहां पर बना देना और यह हो गया Q1 और यह हो गया हमाई Q2 simple मुझसे क्या कह रहा है for i in range input q.front मतलब इस वाले इंडेक्स की बात हो रही है समझ गया है कह रहा है आपको करना क्या है यहां से लेके कहां से यहां से लेके इस पूरी Q में traverse करना है मतलब इन सारी values को एकर करके उठाना है देन आपको क्या करना है कि अपने input q से dq करनी है value बना बाहर निकाल दी है और item पर रखना है अब पहले इसका concept समझो सबसे पहले हम लोग अपने input q से dq करेंगे तो हमार 12 बाहर आ जाएगा 12 बाहर आ गया item बेश्टोर हो गया क्या 12 मेरा बढ़ा है 10 से बिल्कुल है तो उसको q1 में रखो हो तो 12 मेरा यहां आ गया अगली बार मेरा 10 आया अग 10 को हम लोग डिक्यू करें आइटम के value कितनी हो गई 10 हो गई 10 क्या बढ़ा है 10 से नहीं तो क्यूंस में आये और q2 में 10 को रख दिया तो इससे समझ में आ गए कि हमारी इस q में जितनी भी values 10 से बड़ी है उनको q1 में रखो और जितनी value 10 से छोटी है उन्हें q2 में रखो तो भई आफ 15 आया यह बढ़ा है 10 से बढ़ा है तो q1 में आएगा 1 छोटा है तो वन इधर आ अगले question पर आता है अब इसको समझना है ठीक है उससे कह रहा है कि आपने selection sort algorithm पर दख्खी होगी जिसमें हम लोग एक list को sort करते हैं ascending order में अब हम ऐसा क्या change करते हैं उस algorithm में कि हम उसे descending order में बदलते हैं मतलब हमारी कोई की जो हमने algorithm पढ़ते है selection sort की तो ascending order में पढ़ते ह है कि हमारा answer ऐसा ना चाहिए 1 2 3 4 5 अगर हमाई list जो है random order में दी गई तो हमें salt होने के बाद ascending order छोटे से बड़े के form में रज़र आनी चाहिए वह कहे रहा उसको answer चाहिए 5 4 3 2 1 तो हम करें क्या वह सबसे बड़ा element धूर लेंगे और उसको स्वाप कर देंगे सबसे पहली वाले इंडेक्स पर क्या वह हमें करना है सबसे पहला element धूरो और उसको स्वाप कर दो पहली पोजिशन में लिस्ट के जब हमें sending order में करना होता सबसे पहली पोजिशन वाले element के साथ तो आपका descending order में हो जाएगा simple अब यह वाला question मुझसे कि अगर आपको नज़र नहीं आ रहा हूं कि पढ़के बतायाता हूं कि जब हम binary search लगाते हैं ठीक है और वह number sorted order में हो मालो में लिस्ट में और हमाया पस 50 हमें दूड़ना हो एक लिस्ट में जिसमें एक सेलिक 50 तक element पड़े हुए हैं sending order में तो कितने guess करने पड़ेंगे तो सोचो कि एक हमारे पास list होगी बड़ी सी ठीक है इसमें 1 से लेके 1 2 3 5 6 7 8 25 पूरा-पूरा 50 तक हैसे element पड़े हैं अब उससे कहा रहा है कि आपको 50 दूड़ना है 50 दूड़ना है तो अगर आप यह पर binary search लगा रहे हो तो कैसे होगा पहले वीच वाले पर आएगा ठीक है सबसे पहला guess कि होगा कि middle element निकालेगा यह 25 तो 25 तो 50 नहीं होता अब इससे बड़ा है तो मतलब हमारी अगली वर कौन सी array उठेगी यह वाली यह वाली कहां से कहां तक है हमने का 26 से लेके 50 तक हमारी यह वाली array होगी अब इसमें दुबारा बाइंदी search हम लगा देंगे तो 26 प्लस 50 बटे दो मतलब हो जाएगा 76 बाइट तो आजाएगा 2, 3, 6, 28, 16, 38 मतलब 38 इंडेक्स पर आके गिरा उसका mid और चेक करेगा क्या यह हमारी 50 के बराबर है ऐसा तो नहीं है तो अगली बार हमारा क्या चेक होगा 39 से लेके 50 तक का लिष्ट जो होगी उसको हम चेक करेंगे क्या वहां पर हमारा 50 तो नहीं पड़ा है और 39 बाइट नाइन बाइट टू करोगे तो 45 पॉइंट सम्थी मतलब 45 आजाएगा तो 45 इंडेक्स पे वह आके चेक करेगा उस हो जाएगा 96 96.2 मिड की वेल्यू क्या आ जाएगी 48 48 पर आके चेक करेगा मिड की वेल्यू का 48 मिड़ा 50 के ब्राबर होता है ऐसा तो नहीं है अभी भी हमारा नहीं मिला तो 48 से एक कदम आगे मिड़ा मिड़ा 49 के से लेके 50 के बीच में होगी हमारी इसमें तो यह ऐसा तो नहीं है तो मिड़ प्लेस मतलब 50 तक उठाओ अब अगली बर वेल्यू किया बची हमारी लिस्ट में एक ही एलिमेंट है 50 इसका मिड़ तो यही आएगा 50 मतलब 50 पर पोजिशन पर आएगा और यह 50 मुझे यहां पर मिल गया था हमने कितनी बार गेस करा है आप यह उसे कहरा है आप को क्या लगता है जो आपने number of guesses करें हैं वो बराबर होंगे position of number उस position of number के जैसे कि अपने पिछले होंगे GPS में पर इसकी position कि ऑन से लिएक तक नमबर यह थे तों पर पाचास की Position थी 49 पर देचन तो क्या आप भी सोचते हैं कि number of guys जो आपने लगाए उसकी म लगा रहा होगा तो अभी मुझे आपको यहां पर पढ़ के बताना पड़ेगा रहा है नंबर हमाई सॉर्टेट और में है 25 को हमें धूरना है तो मैंने का 25 हम दूरेंगे एक लिश्ट है मेर पस एक से लिए बीच वाली वेल्यू निकालते हैं तो हमारा क्या अजागा 25 इंटेक्स सबसे पहले चेक करेंगे यहां पि नंबर गेसिंग यह हमें इसमें होड़ें नंबर जो हो हैं और एक से लेके 30 तक पड़े हुआ है मैंने का sorted order नहीं है sorry वो stored लिखा हुआ था वो मैं जल्दबाजी में sorted order पढ़ लिया ठीक है यह मुझसे कह रहा है कि 30 index तक के element पढ़े हुए मतलब 0, 1, 2, 3, up to 29th index तक मुझसे कह रहा है कि कितने guess चाहिए होंगे अगर हमें 24th position पर, 24th position पर जो element है इसको पता करना है तो अब यह बता हमें number ही तो search करना है तो कैसे search करोगे पहले यहां पर आए यह वाला तो हमने एक बार search एक बार guess करा यह नहीं है यहां दूसरी बार guess कर यहां भी नहीं है तीसरी बार guess कर यहां भी नहीं है तो इसका मतलब हमें number of guesses निकाल ले है तो यह होते क्या हैं इंडेक्स प्लस वन तो अगर हम 24 पर इंडेक्स पर वैल्यू पढ़िये हैं तो उसमें कितने guess कर चुके होंगे 25 पर हमारा guess होगा जो हम इस जगा पहूंचे होगा यहांपर number मिल जाएगा तो 25 मेरा answer आ गया टेख अगले question पर आता है करें number guessing game है करें मानलो कि number जो हमारे number guessing game है stored है एक list में और ऐसे 30 हमारे और है करें अगर हमें number जो guess करना है अगर वो index position 0 पे पढ़ा हुआ है वादा हमारे पस अगर total बहुत सारी values पढ़ी हुई है ठीक है 30 number है 0, 1, 2 यह इनको index पढ़े है हम लाइन से चेक करेंगे सबसे पहले हम 0 index पे चेक करें कि हमारा number जो हम दूर दाए क्या वो 0 index पे है और वो कह रहा है कि यहाँ पर पढ़ा है इसका मतलब हमें कितने guess करने पढ़ेंगे एक ही guess में हमारा answer मिल गया है तो यह कह रहा है कि हम number found कर पाएंगे एक ही guess रहा है तो हमारा answer आ गया true आ गया बात है अपने अगली question पर हमसे क्या कह रहा है कि वह जो following values है जो हम इस्टोर कर रहे है hash table में इन सब के लिए है तो यहाँ पर कौन सा hash function सबसे best होगा तो अगर hash function मेरा 5 है तो 5 के लिए इन सारी values का remainder निकाल लो इसका इसका आएगा 4 इसका आएगा 0 0 0 3 यह हमारा आएगा जब हम 5 से remainder निकालेंगे इन सारी values का 4 से remainder निकालने पर क्या values आ रही है इसका एगा 0 4 8 32 3 बचा इसका जाएगा 1 बचेगा यहाँ यहाँ पर 88 आजाएगा तो दो बचेगा वह यहाँ पर तीन बचेगा 3 से अब दिवाइड हैंगे तब क्या होगा सिरज और एगा सिरी यहां पर डिमिएंडर ने के से करेंगकी तो से ऐ तो यहां पर दो आपको में और हमारे उने में हमारी शॉलिजन हो रहा है एक दो तीन यहां पर टोटल कितने कोलीजन हो रहा है तीन कोलीजन हो रहा है इस वाले में कितने कोलीजन हो रहा है एक दो तो यह वाले में हमाई 54 35 है तो आजएगा 0 35 में आजएगा 1 45 में आजएगा 1 90 में आजएगा 0 को और मुस्ते क्या कह रहा है कि 43 उसमें आजएगा 1 तो यहां पर 3 यहां पर clash करते हैं यहां पर इसमें 3 ही आ रहा है तो हमारा option के बचाहिए के मोड 4 झाल झाल